ओम शांति। 24 दिसंबर 2022 की साकार मुरली से होमवर्क। Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, बाप समान मीठा बनकर सर्विस कर बाप का शो करना है और भविष्य में ऊंच पद पाना है। इस लक्ष्य को सारा दिन स्मृति में रखेंगे। इसलिए आज हम ये स्वमान लेंगे, मैं मास्टर नॉलेजफुल हूँ। त्रिकालदर्शी की स्थिति में स्थित होकर ज्ञान के दर्पण में स्वयं का स्वरूप देखेंगे, तीनों कालों को स्पष्ट देखते हुए कि मैं आत्मा ही कल देवता थी और मुझे कल देवता बनना है। अपने श्रेष्ठ स्वरूप को स्मृति में रखेंगे तो दैवी गुण हमारे अंदर होंगे और स्वभाव मीठा होता जाएगा। Aaj ki Murli se चिंतन करेंगे। योग युक्त होने से सर्व का सहयोग मिलता है, तो कोई ना कोई सबके जीवन में ये घटना होगी कि बाबा की याद में रहने से सहयोग भी मिला और सफलता भी प्राप्त हुई। ये अनुभव आज अपने इमर्ज करेंगे और दूसरों के साथ शेयर करके दूसरों की सेवा भी करेंगे, प्रेरणा भी मिलेगी। Aaj ki Murli se पुरुषार्थ करेंगे, मीठा बनना है बाप समान। तो इसके लिए पहला ये ध्यान रखेंगे, सबसे पहले सबको राज़ी रखना है। आज सारा दिन इस बात पर अटेंशन देंगे। सबको राज़ी रखने के लिए ये स्वमान में रहेंगे, मैं संगम युगी ब्राह्मण हूँ। संगम युग सबसे ऊंच स्थान है और ब्राह्मण सबसे ऊंच स्टेज है। जब हम नॉलेजफुल होकर के सबका पाठ देखेंगे तो मौज में रहेंगे, नाराज़ नहीं होंगे और सबको राज़ी रख पाएंगे और हर अपने से बड़े को रिगार्ड दे पाएंगे और छोटों को सिखा पाएंगे। तो इस तरह राज़ी रखने का आज संकल्प रखेंगे। दूसरा, बाप समान मीठा बनना है तो अच्छे मैनर्स धारण करने हैं। तो अच्छे मैनर्स के लिए आज बाबा ने कहा सबसे पहले तो सबको रिगार्ड देना है, जो भी होशियार है, चाहे छोटा है चाहे बड़ा है। दैवी गुण धारण करने हैं, मूडी नहीं बनना है, कभी कैसा मूड कभी कैसा मूड। अपने स्वभाव को बहुत मीठा रखना है और माया से धोखा नहीं खाना है और कदम कदम पर सर्जन से राय लेते रहना है, हर कदम श्रीमत पर चलना है। ये मैनर्स आज अपने अंदर देखने हैं, कहाँ तक हम धारण करते हैं। दूसरा है योग बल जमा करना है। जितना याद में रहेंगे उतना कट निकलती रहेगी। याद में तभी रह सकते हैं अगर निरंतर योग बल होगा। बल का मतलब है कोई गलती करके शक्ति को ड्रेन नहीं करना है। बाबा की श्रीमत और याद निरंतर रहेगी। जब कट निकलेगी तभी हिसाब किताब चुकतू करके हम पावन बनेंगे और बाप का नाम शोक नाम रोशन कर पाएंगे। फिर है मीठा बनने के लिए बेहद का सन्यासी बनना है। तो बाबा ने आज कहा अंतिम समय है, अंतिम जन्म है, चौरासी जन्म पूरे हुए, अब वापस घर जाना है, तो पवित्र बने बिना वापस नहीं जा सकते, तो पवित्रता की धारणा भी करनी है। और फिर लास्ट में सेंसिबल बनकर के सर्विस करनी है। सेंसिबल बनकर के सर्विस करना था अर्थात ज्ञान के पॉइंट्स को जीवन में धारण कर फिर दूसरों को धारण कराना। सेंस मतलब नॉलेजफुल, और नॉलेजफुल होने से इसेंस मतलब योग बल। तो योग बल भी हो और ज्ञान भी हो तब सेवा करनी है। सेवा क्या करनी है? जो बाबा ने आज घराना, धर्म और राज्य की स्थापना के बारे में स्पष्ट किया, ये बातें दूसरों को बतानी है कि घराना अर्थात ये फैमिली है, और धर्म का मतलब है पवित्रता की धारणा से धर्म की स्थापना होती है। राजाई का मतलब है सत्य ज्ञान और दैवी गुणों से राजाई की स्थापना स्वयं भगवान इस समय कर रहे हैं। तो ये सारी बातें दूसरों को बताकर सेवा करनी है। ओम शांति।